इस वीडियो में हम लोग Gattermann koch synthesis के बारे में डिस्कस करेंगे, जिसमें हम लोग furfural का प्रिपरेशन करेंगे। और ये होगा फ्यूरान, हाइड्रोजन साइनाइड और HCl को आपस में रिएक्ट करेंगे A L C L three के प्रेजेंस में। ठीक है, इसका मैकेनिज्म देखेंगे तो उससे हम लोग को पूरा एक एक स्टेप वाइज क्लियर होगा। मैकेनिज्म देखते हैं। इसमें स्टेप वन है, जब हाइड्रोजन साइनाइड को हम लोग HCl से रिएक्ट कराते हैं A L C L three के प्रेजेंस में, तब तो यहाँ से HCl इसका बॉन्ड टूटेगा और हाइड्रोजन नाइट्रोजन के साथ अटैच हो जाएगा। इस यहाँ पे हम लोग अगर इसका बॉन्ड समझेंगे तो ये हाइड्रोजन और इस क्लोरीन के बीच में जो बॉन्ड है, दो इलेक्ट्रॉन आपस में शेयर करके बॉन्ड बनाए हैं, ये दोनों इलेक्ट्रॉन क्लोरीन के पास चला जाएगा। इस वजह से हाइड्रोजन में प्लस चार्ज और क्लोरीन में नेगेटिव चार्ज आ जाएगा। अब इस हाइड्रोजन को इलेक्ट्रॉन चाहिए, हाइड्रोजन को इलेक्ट्रॉन मिलेगा नाइट्रोजन के पास, क्योंकि नाइट्रोजन के पास है दो लोन पेयर। ठीक है, H C triple bonded N और नाइट्रोजन के साथ फिर से हाइड्रोजन। अब नाइट्रोजन यहाँ टेट्रावैलेंसी एक दो तीन चार बॉन्ड बनाया है, तो इसलिए नाइट्रोजन पे हो गया प्लस चार्ज। अब ये कंपाउंड रेजोनेंस शो करेगा किस तरह से, कार्बन और नाइट्रोजन ट्रिपल बॉन्डेड है, ये जो तीसरा वाला बॉन्ड है तो ये इसका दोनों इलेक्ट्रॉन उठ करके आएगा नाइट्रोजन। नाइट्रोजन कार्बन से ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है, इसलिए ये दोनों इलेक्ट्रॉन अपने ओर खींचना चाहेगा और यहाँ पे आएगा एच सी दो बॉन्ड नाइट्रोजन और नाइट्रोजन लोन पेयर ले लिया, दोनों इलेक्ट्रॉन ले लिया और यहाँ पे हाइड्रोजन। अब क्योंकि कार्बन दो इलेक्ट्रॉन दे दिया है उसको, कार्बन के पास इलेक्ट्रॉन का कमी हो गया, कार्बन पे प्लस चार्ज। अब इसका नेक्स्ट स्टेप देखते हैं। ये जो कंपाउंड है ये इलेक्ट्रोफाइल है क्योंकि कार्बन पे पॉजिटिव चार्ज है। अब ये जब भी अटैक करेगा इस कार्बन नंबर टू पे अटैक करेगा, तो उसको हम लोग दर्शाते देखते हैं कि किस तरह से इसका बॉन्ड का फॉर्मेशन होता है। यहाँ पे ये फ्यूरान है, ऑक्सीजन पे दो इलेक्ट्रॉन यानी लोन पेयर। अब ये कार्बन और कार्बन के बीच में जो दो, दो डबल बॉन्ड से जो बॉन्ड डबल बॉन्ड बना है, ये दोनों इलेक्ट्रॉन उठ करके आएगा इस कार्बन के पास और यहाँ पे आ जाएगा नेगेटिव चार्ज। ये बॉन्ड जैसा था वैसे ही। अब इसके पास दोनों इलेक्ट्रॉन आ गया, इस कार्बन पे आ जाएगा प्लस चार्ज। अब यहाँ पे दोनों इलेक्ट्रॉन आ गया। अब कार्बन को क्या चाहिए, इलेक्ट्रॉन चाहिए, क्योंकि यहाँ पे पॉजिटिव चार्ज है, इसका दोनों इलेक्ट्रॉन नाइट्रोजन ले लिया है, कार्बन इसी के साथ बॉन्ड बनाएगा इस वजह से। ठीक, अब यहाँ पे carbon H C double bond N H, nitrogen पे लोन पेयर। अब क्या होगा नेक्स्ट स्टेप में, ये जो प्लस चार्ज है ये कार्बन और इस कार्बन के बीच में बॉन्ड बनेगा। इसका रेजोनेंस की तरह से हम लोग दर्शाते हैं ऑक्सीजन, इस कार्बन और इस कार्बन के बीच में डबल बॉन्ड बना। ऑक्सीजन क्या करेगा, ये अपना दोनों इलेक्ट्रॉन यहाँ पे ट्रांसफ़र करेगा और इस कार्बन और ऑक्सीजन के बीच में बॉन्ड बन गया। अब ऑक्सीजन पे क्या आ जाएगा, प्लस चार्ज, क्योंकि ये अपना दो इलेक्ट्रॉन डोनेट कर रहा है। और यहाँ पे जैसा था C H N H, nitrogen पे लोन पेयर। नेक्स्ट स्टेप में H plus ion, hydrogen ion यहाँ से माइनस करेंगे, मतलब इस कंपाउंड से हाइड्रोजन बाहर कर रहे हैं और वो हाइड्रोजन बाहर होगा इस वाले कार्बन से। तो यहाँ पे जो हाइड्रोजन और कार्बन के बीच बॉन्ड था ये टूटेगा और इस कार्बन कार्बन के बीच में बनेगा डबल बॉन्ड, और ये जो डबल बॉन्ड था उठ करके यहाँ जाएगा और कार्बन और ऑक्सीजन के बीच में जो डबल बॉन्ड बना था ये यहाँ आएगा और ऑक्सीजन को मिल जाएगा इसका लोन पेयर। इतना एरो शो करने का ज़रूरत नहीं है। अब इसको हम लोग इस तरह से ड्रॉ कर लेंगे। ये उठ करके यहाँ आया, ये उठ करके यहाँ आया, हाइड्रोजन बाहर गया है, C H double bond N H और नाइट्रोजन पे भी लोन पेयर। नेक्स्ट स्टेप में इसको एच ओ एच से रिएक्ट कराएंगे। तो ये जो ओ एच ग्रुप है ये कार्बन के साथ जो के जाके अटैच हो जाएगा, हाइड्रोजन एन एच से जाके अटैच हो जाएगा और कार्बन नाइट्रोजन के बीच में जो बॉन्ड है ये टूट के सिंगल बॉन्ड रह जाएगा। उसको हम लोग ड्रॉ कर लेते हैं। ऑक्सीजन ये जैसा था वैसा ही सी एच इसके साथ जाके जुड़ गया ओ एच ग्रुप और ये नाइट्रोजन और नाइट्रोजन के साथ से दो हाइड्रोजन एन एच टू। अब नेक्स्ट स्टेप में minus N H three ammonia बाहर कर रहे हैं, यहाँ से एन एच टू और यहाँ से एक हाइड्रोजन बाहर होगा तो हम लोग को क्या मिलेगा, अब आइए उसको देखते हैं। यहाँ पे डबल बॉन्ड, ये कार्बन, कार्बन के ऊपर से जो ऑक्सीजन था एक हाइड्रोजन चला गया तो कार्बन, इस कार्बन और इस ऑक्सीजन के बीच में बन जाएगा दो डबल बॉन्ड और ये जो हाइड्रोजन था ये वैसा ही रहेगा, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग को मिल गया furfural. उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आप लोग को कंप्लीट समझ में आया होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.